दोस्तों, व्यवस्था बनाए रखने के लिए और समाज को अपराधों से बचाने के उद्देश्य से हर एक देश का संविधान कुछ नियमों और कानूनों को लागू करता है और इन नियमों और कानूनों को भी आमतौर पर दो हिस्सों में बांटा गया है, जिसमें पहला है दीवानी कानून और दूसरा है फौजदारी कानून। दोस्तों, इस वीडियो में हम इन्हीं दो कानूनों के बारे में जानेंगे कि दीवानी और फौजदारी कानून क्या हैं और इनके बीच में क्या अंतर है, और साथ ही हम जानेंगे कि दीवानी और फौजदारी मामलों के बारे में भी कि इनमें क्या अंतर है और ये क्या होते हैं। इसलिए दोस्तों, इनके बीच में अच्छे से अंतर समझने के लिए हमारी वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और अगर वीडियो हमारी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए दोस्तों, आज का अपना टॉपिक शुरू करते हैं। दीवानी कानून को नागरिक कानून भी कहा जाता है और इसको अंग्रेजी में civil law कहते हैं। इसको आम भाषा में हम सिविल कानून भी कह देते हैं। दोस्तों, एक ज़रूरी बात बता दूं, अगर आपको ये अलग-अलग नाम सुनने को मिले या पढ़ने को मिले तो कंफ्यूज ना हो, ये एक ही नाम है और इनका मतलब भी एक ही है। चलिए अब सिविल कानून के बारे में थोड़ा डिटेल में जान लेते हैं। सिविल कानून यह एक सामान्य कानून है जो कानून के नियमों और विनियमों की प्रणाली को दर्शाता है। इसके अनुसार किसी व्यक्ति, संस्था या संगठन से उसके द्वारा किए गए गलत व्यवहार के कारण किसी अन्य व्यक्ति, संस्था या संगठन को हुए नुकसान की भरपाई के लिए मुआवजा देने को कहा जाता है। सिविल कानून की मदद से ही देश के नागरिकों के अधिकारों का पता चलता है और उनकी सुरक्षा की जाती है। यह अधिकतर निजी मामलों को ही हल करता है जो कि आमतौर पर व्यक्तियों, संस्थाओं और संगठनों के होते हैं। आसान भाषा में हम कह सकते हैं कि किसी के निजी या सार्वजनिक अधिकारों के बारे में दो या उससे अधिक पक्षों के बीच जो मामला शुरू होता है वही सिविल केस यानी दीवानी वाद कहलाता है। आइए अब जान लेते हैं सिविल कानून का मुख्य उद्देश्य क्या है। सिविल कानून का मुख्य उद्देश्य किसी व्यक्ति, संगठन या संस्था के अधिकारों को बनाए रखना, उनकी रक्षा करना और गलत काम करने वालों को सजा देने के बजाय उसके द्वारा ही किए गए नुकसान की भरपाई के लिए उसी से ही क्षतिपूर्ति कराना होता है। इसमें गलत काम करने वाले से केवल उस हद तक ही क्षतिपूर्ति के लिए मुआवजा दिलवाया जाता है जितना पीड़ित पक्ष को हुआ नुकसान की भरपाई के लिए आवश्यक होता है। चलिए अब जान लेते हैं सिविल कानून के अंदर कौन-कौन से मामले आते हैं।
Civil कानून में अधिकतर निजी मामलों से ही संबंधित मामले आते हैं, जैसे पारिवारिक विवाद, किराए के मामले, बिक्री से संबंधित विवाद, कॉन्ट्रैक्ट का उल्लंघन करना और संपत्ति को नुकसान पहुँचाने के मामले आते हैं। Civil कानून इन सब विवादों को ही हल करने पर जोर देता है। Civil मामलों की सुनवाई और निपटारा Civil कोर्ट यानी दीवानी अदालत में होता है। Civil यानी दीवानी मामले देखने वाले को जज कहा जाता है और जज को हम न्यायाधीश के नाम से भी जानते हैं। और Civil मुकदमा दायर करने वाले को वादी और जो मुकदमे का जवाब देता है उसे प्रतिवादी कहा जाता है और इस पूरी प्रक्रिया को मुकदमेबाजी कहा जाता है। दीवानी मामलों का निपटारा सीपीसी यानी Civil प्रोसीजर कोड की मदद से किया जाता है। दोस्तों, सीपीसी यानी Civil प्रोसीजर कोड के बारे में हम डिटेल में अगली किसी Video में जानेंगे। चलिए अब जान लेते हैं फौजदारी कानून के बारे में। फौजदारी कानून। फौजदारी कानून को आपराधिक कानून या दांडिक कानून भी कहा जाता है और इसको अंग्रेजी भाषा में criminal law कहते हैं और आम भाषा में इसको हम क्रिमिनल कानून कह देते हैं। दोस्तों, अगर आपको इसके भी अलग-अलग नाम सुनने को और पढ़ने को मिले तो इसमें भी कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, ये भी एक ही नाम है और इनका मतलब भी एक ही है। चलिए क्रिमिनल कानून के बारे में थोड़ा डिटेल में जान लेते हैं। क्रिमिनल कानून में ऐसे व्यवहारों की बात की गई है जिन्हें समाज, जनता या भूमि के लिए खतरा माना जाता है। इसमें वो सभी नियम और कानून आते हैं जिनसे समाज में कानून व्यवस्था और नियंत्रण बनाए रखने में मदद मिलती है। और ये एक ऐसा शक्तिशाली उपकरण भी है जिसका उपयोग सामाजिक आचरण को बनाए रखने के लिए भी किया जाता है, जिसमें सार्वजनिक हितों की रक्षा की जाती है। आपराधिक कानून ही अपराधों को परिभाषित भी करता है। साथ ही अपराधी को कोई अपराध करने के लिए उसे दंड के रूप में जेल की सजा और जुर्माने पर भी जोर देता है। आइए अब जान लेते हैं क्रिमिनल कानून का मुख्य उद्देश्य क्या है। क्रिमिनल कानून का मुख्य उद्देश्य कानून व्यवस्था बनाए रखना और समाज की रक्षा करना है और गलत काम करने वाले को यानी अपराध करने वाले को सजा दिलाना होता है, जिससे पूरे समाज को एक संदेश मिल सके कि अगर कोई अपराध करता है तो उसे सजा मिलती है, जिससे कोई और भी अपराध ना करे। यानी क्रिमिनल कानून का उद्देश्य अपराधों को कम करना और उसकी सजा देना होता है। आइए अब जान लेते हैं क्रिमिनल कानून में कौन-कौन से मामले आते हैं। क्रिमिनल कानून में शारीरिक चोट के मामले, हत्या, बलात्कार, चोरी, डकैती, हमला और साथ ही आर्थिक नुकसान के मामले भी आते हैं, जैसे कि ठगी, धोखाधड़ी या जालसाजी करने जैसे मामले। क्रिमिनल कानून में एक मामला शुरू करने के लिए सबसे पहले पुलिस के पास शिकायत दर्ज की जाती है, फिर पुलिस अपराध की जांच करती है और उसके बाद अदालत में मामला दायर किया जाता है। क्रिमिनल मामलों की सुनवाई और निपटारा क्रिमिनल कोर्ट यानी फौजदारी अदालत में होता है और सुनवाई करने वाले को मजिस्ट्रेट कहते हैं और मजिस्ट्रेट को दंडाधिकारी के नाम से भी जाना जाता है। वही अपना फैसला सुनाता है कि अपराधी को क्या सजा दी जाएगी और उस पर क्या जुर्माना किया जाएगा। भारत में आपराधिक कानून को तीन मुख्य एक्ट्स यानी कि अधिनियमों में बांटा गया है, जिनमें क्रिमिनल मामलों को निपटाने में मदद मिलती है। जिनमें पहला है भारतीय दंड संहिता 1860 यानी इंडियन पीनल कोड 1860 और दूसरा है दंड प्रक्रिया संहिता 1973 यानी कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर 1973 और तीसरा है भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1873 यानी कि एविडेंस एक्ट 1873। आइए दोस्तों, civil कानून और क्रिमिनल कानून और civil मामले और क्रिमिनल मामलों को एक चार्ट की मदद से और अच्छे से समझ लेते हैं। civil कानून व्यक्तिगत अधिकारों के किसी भी नुकसान या उल्लंघन से संबंधित होता है और क्रिमिनल कानून उन सभी ऐसे कार्यों से संबंधित होता है जिन्हें कानून अपराध के रूप में परिभाषित करता है। civil कानून एक सामान्य कानून को संदर्भित करता है जो व्यक्तियों, संगठनों या दोनों के बीच विवादों से संबंधित है, जिसमें गलत करने वाला प्रभावित व्यक्ति को मुआवजा देता है। इसे ही civil कानून के रूप में जाना जाता है। और क्रिमिनल कानून का मतलब समाज के खिलाफ किए गए अपराधों या अपराधों से संबंधित कानून से होता है। civil कानून का मुख्य उद्देश्य किसी व्यक्ति के अधिकारों को बनाए रखना और उसकी क्षतिपूर्ति करना होता है, जबकि क्रिमिनल कानून का उद्देश्य कानून व्यवस्था बनाए रखना, समाज की सुरक्षा करना और गलत कार्य करने वालों को सजा दिलाना होता है। civil कानून में पीड़ित पक्ष या शिकायतकर्ता दूसरे पक्ष पर उसकी गलतियों को ठीक करने के लिए या मुआवजे की मांग के लिए मुकदमा दायर करता है, जबकि क्रिमिनल कानून में मुकदमा हमेशा राज्य सरकार के द्वारा अदालत में किसी व्यक्ति पर अपराध करने और उसे सजा दिलाने के लिए चलाया जाता है। civil कानून में संबंधित पक्षों के बीच विवादों को सुलझाने के लिए उपाय की मांग की जाती है, जिसमें पीड़ित पक्ष को मुआवजा प्रदान किया जा सकता है। इसके विपरीत क्रिमिनल कानून में गलत कार्य करने वाले को यानी अपराधी को दंड दिया जाता है या जुर्माना भी लगाया जा सकता है। civil कानून और क्रिमिनल कानून के बीच एक और महत्वपूर्ण अंतर यह है कि एक civil मुकदमेबाजी के मामलों में सबूत का बोझ हमेशा वादी पर ही होता है, जबकि क्रिमिनल मुकदमेबाजी के मामलों में सबूत का बोझ हमेशा राज्य पर ही होता है।
Civil मुकदमेबाजी के मामले में वादी को ये साबित करना होता है कि प्रतिवादी दोषी है, जबकि एक क्रिमिनल मुकदमेबाजी में राज्य को ये साबित करना होता है कि प्रतिवादी अपराध का दोषी है या नहीं। एक civil मामले में प्रतिवादी या तो उत्तरदायी होता है या उत्तरदायी नहीं होता है, जबकि एक क्रिमिनल मामले में प्रतिवादी या तो दोषी होता है या दोषी नहीं होता है। Civil मामले उन मामलों को कहते हैं जिनमें संपत्ति संबंधी या पद संबंधी अधिकार विवादित होते हैं, फिर चाहे ऐसे विवादित अधिकार धार्मिक कृत्यों या कर्मों से संबंधित पक्षों पर ही अवलंबित क्यों न हो। जबकि क्रिमिनल मामलों में उन मामलों को रखा जाता है जो अपराध की श्रेणी में आते हैं और भारतीय दंड संहिता या अन्य बहुत से कानूनों के द्वारा उन पर कुछ दंड निर्धारित किए गए हैं। Civil मामलों में सजा के तौर पर नुकसान के लिए आर्थिक भुगतान या अन्य प्रकार की बहाली का आदेश को शामिल किया जाता है। वहीं क्रिमिनल कानून में एक प्रतिवादी को तीन तरीके से दंडित किया जा सकता है। उसे जेल में कैद करने या जुर्माना देने या दुर्लभ मामलों में फांसी या मौत की सजा देकर भी दंडित किया जा सकता है। Civil कानून में मुकदमा शुरू करने के लिए संबंधित अदालत या ट्रिब्यूनल में याचिका दायर की जाती है। इसके विपरीत क्रिमिनल कानून में एक मामला शुरू करने के लिए सबसे पहले पुलिस के पास शिकायत दर्ज की जाती है, फिर पुलिस अपराध की जांच करती है, उसके बाद अदालत में मामला दायर किया जाता है। दीवानी मामलों को दीवानी अदालत में यानी civil कोर्ट में और फौजदारी मामलों को फौजदारी अदालत यानी क्रिमिनल कोर्ट में लाया जाता है। Civil यानी दीवानी मामले देखने वाले को जज कहा जाता है और क्रिमिनल यानी फौजदारी यानी आपराधिक मामलों को देखने वाले को मजिस्ट्रेट कहा जाता है। जज को हम न्यायाधीश और मजिस्ट्रेट को दंड अधिकारी के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि अब हम अच्छे से जानते हैं और समझ चुके हैं कि अलग-अलग प्रकार के उद्देश्यों की पूर्ति के लिए दो प्रकार के कानून बनाए गए हैं, जिनमें civil law यानी दीवानी कानून मुख्य रूप से Civil यानी दीवानी विवादों को निपटाने के लिए बनाया गया है, जबकि criminal law यानी फौजदारी कानून अपराधों को कम करने और उसकी सजा देने के लिए बनाया गया है। दोस्तों, अगर ये वीडियो हमारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं इसी तरह के एक इम्पोर्टेंट और अच्छे टॉपिक के साथ अगली अपनी नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।